मन तो मेरा भी करता है जुमू ना चूगाओं में आजादी की स्वर्ण जयंती वालेगी सुनाओं में मेग मलहारों वाला अंतह करन कहां से लाओं में मैं तामन में दर्थ तुम्हारे अपने लेकर बैठा हूँ में दामन में तर्थ तुम्हारे अपने लेकर बैठा हूँ आजादी के तूटे फूटे सबने लेकर बैठा हूँ गाव जिन्होंने भारत मातां को गहरे दे रखे हैं उन लोगों को जैड सुरक्षा के पहरे दे रखे हैं गाव जिन्होंने भारत मातां को गहरे दे रखे हैं उन लोगों को जैड सुरक्षा के पहरे दे रखे हैं जो भारत को बरबादी की हद तक लाने वाले हैं वे ही स्वरण जयन्ती का पेगाम सुनाने वाले हैं आजादी लाने वालों का तिरसकार तड़फाता है बलिदानी पत्थर पर थूका बार बार तड़फाता है इंकलाब की बलबेगी भी जिससे गोर अपाती है आजादी में उस शेखर को भी गाली दी जाती है और मेरा तेवर बोलता है इससे बढ़कर और शरम की बात नहीं हो सकती थी आजादी के परवालों पर घात नहीं हो सकती थी कोई बलबानी शेखर को आतंकी कह जाता है पथर पर से नाम हटा कर कुरसी पर रह जाता है पथर पर से नाम हटा कर कुरसी पर रह जाता है राज महल के अंदर एरे गेरे तन कर बैठे हैं बुद्धी जी वी गांधी जी के बंदर बन कर बैठे हैं इसलिए मैं अभी नंदन के गीत नहीं गा सकता हूँ मैं पीडा की चीखों में संगीत नहीं ला सकता हूँ गाली की भी कोई सीमा है कोई मर्यादा है ये घटना तो देश द्रोह की परिभासा से जादा है मेरी आखों में पानी है सीने में चिंगारी है मेरी आखों में पानी है सीने में चिंगारी है राजनीत ने कुरबानी के दिल पर ठोकर मारी है वोटों के लालच में शायद कोई कहीं नहीं बोला लेकिन कोई ये ना समझे कोई खून नहीं खौला सुनकर बलिदानी बेटों का धीरस डोल गया होगा मंगल पांडे फिर शोनित की भाशा बोल गया होगा सुनकर हिंद महासागर की लहरे तरफ गई होगी शायद बिस्मिल की कजलों की बहरे तरफ गई होगी नील गगल में कोई पुछल तारा तूट गया होगा अस्वा कुल्ला की आँखों में लावा फूट गया होगा भारत भूपर मरने वाला टोला भी रोया होगा इंकलाब का रंग बसंती चोला भी रोया होगा चुपके चुपके रोया होगा संगम तीरत का पानी आसू आसू रोई होगी धर्ती की चूनर धानी क्या ये ही सुनने की खातिर फांसी जूले से नानी और क्रोध की पराकास्था में जो कह सकता था वो कह दिया कहने का इशारा समझना बस इशारे से कह दिया जहां मरे आजाद पारके पत्ते खड़ कहीं सुर्ग में शेहरे से खरजी के बाजु खोड़ के हुगे शायर पल दो फलका उसकी नित्रा भाग गई होगी पिर पिस्टॉल उठा लेने की इच्छा जा गई होगी मैं दिनकर की परमपरा का चारण हूं भुशन की शेली का लगू उधारन हो मैं सूरज का बेटा तमके गीत नहीं गा सकता हो मैं पीड़ा की चीखों मैं संगीत नहीं ला सकता हो कौन थे चंदर से खराजाद नहीं जानते तो कहीं पढ़ लेते एक वाक्य बताना चाहता हूँ बस सारे संसार का करांती कारियों का इतिहास पढ़ लेना ये भाशा किसी करांती कारी की जुबान पर नहीं मिले की माबाप गरीग थे मध्यप्रदेश के लिए राजपर जिले के पास में गाउं भावरा में रहते थे अकेले बुढ़े माबाप रोटी के महताज किसी ना आके का तुम्हारे माबाप के पास रोटी काने के लिए पैसा नहीं है जो लूटते हो सरकारी खजाने पार्टी का फंड तुम्हारे पास रहता है क्या माबाप के पास केवल रोटी के लाइक भी नहीं भेश सकते है तो दो उत्तर दे थे चंड सेखराजाद ने एक उत्तर था कि माबाप केवल मेरे नहीं है और करांती कारिएं के भी है और मैंने जिसलिए एक कविता लेगी जसबाद तुम्हारे खुला दूसरा उत्तर था चंड सेखराजाद का जीवन भर याद रखना फिर दोहराता हूं कि संसार में किसी करांती कारी की जुबान पर ये भाशा नहीं मिलेगी चंद सेखर आजाद ने कहा था कि मेरे माबाप की तुम सेवा ना कर सको तो मुझे आके बता जाना मेरे पिस्तौल की दो गोली हैं उनके सीने में उतर कर उनकी बिस्सेवा कर देंगे जो आजादी के लिए अपने माबाप को गोली मारने को तया हरो उसको कोई आतंक वादी बताएगा और फिर कुरसी पर रह जाएगा इस पिड़ा को गाना चाहता हूं महायग का नायक शेखर गौरव भारत भूका है महायग का नायक शेखर गौरव भारत भूका है जिसका भारत की जनता से रिस्ता आज लहू का है जिसके जीवन के दर्शन ने हिम्मत को परिभाशा दी जिसके पिस्टल की गोली ने इंकलाब को भाशा दी जिसने धरा गुलामी वाली कांतनी के तनकर डाली आजादी के हवन कुंड में अगनी चेतन कर डाली जिसकी यसगाथा भारत के घर-घर में नहुचुंबी है जिसकी थोड़ी सी आयू भी कई युदों से लंबी है जिसको खुनी महनी से भी देहर चाना आता था अजादी का योधा के वन चले चबेना खाता था अब तो ने का परवस्ट के नहरों को खा जाते हैं नए जिले के सिला न्यास में शहरों को खा जाते हैं अब तो ने का परवस्ट के शहरों को खा जाते हैं नए जिलों के सिला न्यास में शहरों और चार लाइन में ने पूजा के लिए लिखी हैं साब आपका आशिर्वा चाहता हूं आप इसको लगे कि आजादी की पचासमें साल में ये पंक्तियां इस मुल्क की पूजा की पंक्तियां होनी चाहिए तो मेरा समर्थन कर देना है स्वर्ण जयन्ती वाला जो ये मंदिर खड़ा हुआ होगा शेखर इसकी बुनियादों के नीचे गड़ा हुआ होगा आजादी के कारण जो कोरों से कभी लड़ी है रे शेखर की पिस्तौल किसी तीरत से बहुत बड़ी है रे मैं साहित नहीं चोटों का चित्रण हूँ आजादी के यो मुल्यन का वर्णन हूँ मैं यगनी गंधा शबनम की पीत नहीं पा सकता हूँ मैं पीड़ा की चीखों मैं संगीत नहीं ला सकता जो भारत माता की जैके नारे गाने वाले हैं बहुत हिम्मत की थी मैंने लिखने के लिए क्योंकि मेरी उठा बैट थी उन लोगों के साथ उठा बैट खतम करने के लिए लिखा है मेरी हिम्मत को दाद देना जो भारत माता की जैके नारे गाने वाले हैं राष्टवाद की गर्मा गौरव ज्यान सिखाने वाले हैं जो नेतिकता के या मुल्यन का गम करते रहते हैं देश धरम की ठेके दारी का दम भरते रहते हैं जो छोटी छोटी बातों पर संसद में यड़ जाते हैं और शहीदों के मुद्दे पर सड़कों पर लड़ जाते है साथ दिनों तक स्वर्ण जयंती रख लेकर जो घूमे हैं आजादी की यादों के पत्थर पूजे हैं चूमे हैं इस घड़ना पर चुप पेठे हैं सब के मुँपर ताले हैं हम तो समझा करते थे कि ये तो हिम्मत वाले हैं हम तो समझा करते थे साथ दिनों तक स्वर्ण जयंती रद लेकर जोगों में हैं आजादी की यादों के पत्थर पूजे हैं चूमे हैं इस घटना पर चुप बैठे हैं सब के मुँपर ताले हैं हम तो समझा करते थे कि ये तो हिम्मत वाले हैं हम तो समझा करते थे कि ये तो हिम्मत वाले हैं सच्चाई के संकलपों की कलम सदा ही बोलेगी वर्तमान के अपराधों को समय तुला पर तो लेगी वर्ना तो साहस करके तो तूप ड़ंग भी सकते थे अलब शहीदों पर ठूके तो जीव ड़ंग भी सकते थे वरना तो साहस करके दो टूप डाट भी सकते थे अगर शहीदों पर थुके तो जीव काट भी सकते थे जलियां वाले बाग में जो निर्दोसों का हत्यारा था उस डायर को उधम सिंग ने लंदन जाकर मारा था केवल सिंग असन का भाट नहीं हूं में विर्दा वलियों की ही हाट नहीं हूं में मैं दरपन हूं दागी चहरों को कैसे भा सकता हूं मैं पीडा की चीखों में संगीत नहीं ला सकता हूं मैं पीडा की चीखों में संगीत जो भारत में पेरियार को पेगंबर दर्शाती है जो भारत में पेरियार को पेगंबर दर्शाती है वातावरन विशेला करके मन ही मन मुस्काती है जो अतीत को तिरसकार के चाटे देती आई है वर्पमान को जातिवाद के काटे देती आई है जिसने चिक्रकूट नगरी का नाम बदल कर डाल दिया तुलसी की रामायन का समान को चल कर डाल दिया जो कर दिलक गोखले को गदार बताने वाली है खुद को ही आजादी का हकदार बताने वाली है उससे कट बंधन जारी है ये कैसी लाचारी है शायद कुरसी और शहीदों में अब कुरसी प्यारी है शायद कुरसी और शहीदों में अब कुरसी अन्तिम पंक्तिया मेरा अब नमर प्रणाम उनमर शहीदों को जो सीने पर गोली खाने को आगे बढ़ जाते थे जो सीने पर गोली खाने को आगे बढ़ जाते थे भारत माता की जै कहकर फांसी पर चढ़ जाते थे जिन वेटों ने धर्ती माता पर खुरुबानी दे डाली आजादी के हवन कुंड के लिए जवानी दे डाली करते रही आप बक्वास उनका सम्मान कम नहीं होता वे सतरंगे इंद्रधन उसके रंग बने बैठे होंगे उन बेकों की याद भुलाने की नादानी करते हो इंद्रधन उसके रंग चुराने की नादानी करते हो इंद्रधन उसके रंग चुराने की ना दूर गगन के तारे उनके नाम दिखाई देते हैं उनके इस मारक भी चारों धाम दिखाई देते हैं जिनके कारण ये भारत आजा दिखाई देता है अमरती रंगा उन बेटों की याद दिखाई देता है उनका नाम जुबा पर लो तो पलकों को जबका लेना उनका नाम जुबां पर लो तो पलकों को जबका लेना उनकी यादों के पत्थर पर दो आंसु टपका देना उनकी यादों के पत्थर पर दो आंसु जो धर्ती में मस्तक बोकर चले गए दाग गुलामी वाला धोकर चले गए मैं उनकी पूजा की खातिर जीवन भरगा सकता हूँ मैं पीड़ा की खातिर मैं पीड़ा की चीखों मैं संगीत नहीं ना सकता हूँ